हलो वीवर्स मैं हूँ आनंद और आपका स्वागत है हमारे चानल पतना ब्लॉगर्स में और हर बार की तरफ फिर से मैं आपको बहुती बढ़िया बहुती सांदार से टॉपिक पर वीडियो बना करके दिखाने लेके जा रहा है और आज के मारे वीडियो का ठेटल है कि आज मैं आपको बिहार की राजधानी पतना से मात्र दो घंटे के दूरी पर इस्थेत एक छोटे से सहर चप्रा के एक सक्से स्टोरी की कहानी सुनाने जा रहा है यहाँ पर बहुत ही शांदार मॉल बनने वाला है चप्रा वाले कभी इस बात पर यकिन नहीं करेंगे कि चप्रा में मॉल भी हो सकता है मैं बात कर रहा किसी छोटे-मोटे शॉपिंग मॉल की नहीं बहुत बड़े शॉपिंग मॉल की जो छपरा सहर में बनने जारा है ये कौन सा मॉल होगा कहां स्कित होगा इसकी क्या-क्या फसलिटीज होगी क्या-क्या इसकी विशेस्ताइं होगी वही मैं आपको बताएं लेकर जारा तो ये डिसाइड किया गया है छपरा के एक इंफ्रस्ट्रक्चर कंपनी के द्वारा कि छपरा में 21,000 स्क्वाइर फिट में अत्य धुनिक सुविधाओं से लास मॉल बनाया जाएगा और ये बनना सुरु भी हो गया है लोग अपना निवेश भी कर सकते और ये बहुत बड़ा मॉल होगा यहाँ मार्केट की सभी सामगरी इस मॉल में उपलग रहेगी यहाँ रिलाइंस सुपर स्टोर के लावे रास्ट्रिय अलतर रास्ट्रिय ब्रांट के स्टोर फुड कोर्ट भी एवेलेबल होगे छपरा का यह पहला मॉल होगा जिसमें आप मनोरंजन के साथ आज शॉपिंग भी कर सकते हैं दरदल छपरा में बनने वाले इस मॉल में मल्टिप्लेक्स भी शामिल रहेगा जिससे आप छपरा के लोग को मूवी देखने के लिए परिवार को बहार ले जाने की दरूत नहीं होगी और शहर की अग्रनी इंफ्रास्रक्चर कंपनी ने छपरा के पहले अत्याधूनिक शॉपिंग मॉल की घोशना कर दी है और इस मॉल का भूमी पूजन भी हो गया है और मॉल का निर्मान कारे सुरू हो चुका है कंपनी के M.D. पुनित गुप्ता ने बताया कि पिछले 10 सालों से उनकी सोच थी कि छपरा में कतेधूनिक मॉल हो शहर से कहीं बाहर जाने पर वो देखते थे कि मॉल कल्चर से जीवन कितना बगल चुका है इसी सोच को लेकर कि उन्होंने चपरा में भी मॉल बनाने की सोच अपने मन में रखी और अब इसका न्यू रख़दा चुका है और इस मॉल का निर्मान जो है चपरा शहर के राम नगर धाला के पास दाहिनी तरफ कराया जा रहा है और यह बहुत ही शांदार मॉल होगा और इसका पिक जो हमें आपको दिखा रहा मुझे उमीड है कि आपको वीडियो चलेगी वीडियो को लाइक और भूलेंगे और वीडियो को अपने फ्रेंस के साथ शेयर भी करतेंगे